हेलो बच्चों, मैं Mamta Jain class 11th economics के अंदर आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, अपना चल रहा है चैप्टर एट और लास्ट वीडियो के अंदर अपन ने इसका पहला पार्ट पढ़ लिया था। तो जैसा कि अपना चैप्टर एट का नाम है आधारिक संरचना। आधारिक संरचना मैंने आपको बताया था, आधारिक संरचना का मतलब होता है इंफ्रास्ट्रक्चर, और किसी भी देश के संपूर्ण विकास के अंदर उसकी आधारिक संरचना अर्थात उसके जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो महत्वपूर्ण योगदान रखते करते हैं। तो अपन ने लास्ट वीडियो के अंदर देख लिया था इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रासंगिकता देखी थी, अर्थात हमारे लिए इंफ्रास्ट्रक्चर किस प्रकार उपयोगी है, और साथ में देखा था कि भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या स्थिति है, अर्थात आधारभूत आधारभूत संरचना और आधारभूत विकास के बारे में अपन ने लास्ट वीडियो के अंदर पढ़ लिया है। आज का अपना वीडियो है हमारे जो महत्वपूर्ण संसाधन। यदि हम देखें तो देश के औद्योगिक विकास के अंदर सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है वो है ऊर्जा। तो आज अपन इस चैप्टर के अंदर ऊर्जा के बारे में पढ़ेंगे। ऊर्जा जिसको एनर्जी भी कहते हैं या अन्य शब्द में कहो तो अपन उसको पावर भी कह सकते हैं। तो ऊर्जा के जो ऊर्जा है वो महत्वपूर्ण संसाधन है और ये इसका जो व्यावसायिक क्षेत्र के अंदर महत्वपूर्ण योगदान है। जितने भी उद्योग धंधे हैं वो बिना ऊर्जा के उनकी कल्पना करना व्यर्थ है। छोटा से छोटे उद्योग से लेकर के बहुत बड़े उद्योग को चलाने में सबसे महत्वपूर्ण यदि कोई संसाधन है, सबसे कोई महत्वपूर्ण इंफ्रास्ट्रक्चर है तो वो होता है ऊर्जा। और ऊर्जा का दो तरह के स्रोत होते हैं, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत और ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत। परंपरागत स्रोत की बात करें तो वे स्रोत जो पुराने ज़माने से चल रहे हैं, यानी जो परंपरागत तरीके से ऊर्जा जहाँ से प्राप्त की जाती है उसे हम ऊर्जा के परंपरागत स्रोत कहते हैं। और परंपरागत स्रोत के अंदर को भी आगे अपने दो भागों में बांटा है, व्यावसायिक और गैर व्यावसायिक। अब व्यावसायिक स्रोत के अंदर जो ऐसे स्रोत जिनका यूज़ कहाँ पर होता है, उद्योगों में, जैसे कि तो पेट्रोल, इलेक्ट्रिसिटी अर्थात बिजली, ये ऊर्जा के व्यावसायिक स्रोत कहलाते हैं। और ये ऐसे स्रोत हैं जिनको बेचा और खरीदा जाता है, प्लस ये कभी भी समाप्त हो सकते हैं, इनकी एक लिमिट है। आप पेट्रोल को बहुत अधिक यूज़ करो तो एक लिमिट के बाद वो समाप्त हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नया पेट्रोल बनने के अंदर तो करोड़ों अरबों वर्ष लग जाते हैं। तो हमने ऊर्जा को परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोत में बांटा। परंपरागत स्रोत के अंदर अपने बताया कि वे स्रोत जो पुरानी तकनीक से अर्थात जो वर्षों से चले आ रहे उन्हें हम परंपरागत स्रोत में रखते हैं। और परंपरागत स्रोतों को अब दो भागों में बांट रहे हैं हम, व्यावसायिक और गैर व्यावसायिक।
व्यवसायिक के अंदर अपन ने बात कर ली कि ऐसे स्रोत जिनका उपयोग उद्योगों में होता है, जो बेचे और खरीदे जाते हो, जो एक लिमिट के बाद समाप्त हो जाते हैं, और जैसे कि पेट्रोल और बिजली। अब हम बात करते हैं ऊर्जा के गैर व्यावसायिक स्रोत। गैर व्यावसायिक स्रोत अर्थात उद्योगों के अलावा जहाँ पर ये यूज़ होता है, तो उद्योगों के अलावा और कहाँ है? तो उद्योगों के अलावा डोमेस्टिक अर्थात घरेलू उपयोग। तो ऊर्जा के ऐसे स्रोत जो हमारे घरेलू यूज़ में आते हो, डोमेस्टिक यूज़ जिनका है, वो गैर व्यावसायिक स्रोत कहलाते हैं, जिसमें लकड़ी, जो गोबर के कंडे, पशुशाला का कचरा, खेतों का कचरा, उसके बाद गोबर गैस, ये सब किसमें आते हैं? ऊर्जा के गैर व्यावसायिक स्रोत में। और इनको वापस हम नवीकरणीय हैं, अर्थात एक बार खत्म होने के बाद उनको वापस उत्पादन हो सकता है, तो इसे अपन कहते हैं गैर व्यावसायिक स्रोत, और ये कभी समाप्त नहीं होते। तो ये दो हो गए, व्यावसायिक स्रोत और गैर व्यावसायिक स्रोत। अब अपन आगे बात करते हैं कि गैर परंपरागत स्रोत। गैर परंपरागत अर्थात जो नई टेक्नोलॉजी के द्वारा उत्पन्न हुए, जो नई नई विधा के द्वारा आए, जो पुराने ज़माने में नहीं थे, जो सदियों से नहीं चले आ रहे, उन्हें अपन ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत कहते हैं। ये नई खोज या नई तकनीक के द्वारा सामने आए और इसके अंदर आते हैं ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा। आ रहा है आपको समझ में? क्योंकि वर्तमान के अंदर हम केवल पेट्रोल, डीजल या बिजली के ऊपर ही डिपेंड नहीं है। अब हमने और नई नई तकनीकों के द्वारा ज़मीन से भूतापीय ऊर्जा, तब थर्मल पावर भी आता है इसके अंदर, और ज्वारीय ऊर्जा यानी समुद्र के अंदर ज्वार भाटा के दौरान बहुत अधिक ऊर्जा होती है समुद्र के पानी में। उसके बाद जल ऊर्जा, हवा यानी पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ये सब कुछ ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत हैं। अब अपन आगे बात करते हैं कि हमारे जो भारत में व्यावसायिक ऊर्जा ऊर्जा के उपयोग की क्या पद्धति है, अर्थात हमारा जो टोटल एनर्जी कंजप्शन है, जो हम टोटल ऊर्जा का उपयोग में ले रहे हैं, उसमें कौन-कौन सी ऊर्जा कहाँ-कहाँ से आ रही है और किस-किस क्षेत्र के अंदर उसका यूज़ हो रहा है। तो जो अपन जितनी टोटल एनर्जी यानी हम जो पूरी ऊर्जा यूज़ करते हैं, उसमें चौहत्तर प्रतिशत ऊर्जा तो व्यावसायिक ऊर्जा के अंदर आती जाती है और 26 प्रतिशत गैर व्यावसायिक कार्यों के अंदर जाती है। अब जो चौहत्तर प्रतिशत जो ऊर्जा व्यावसायिक ऊर्जा के अंदर जाती है, उसके अंदर भी यदि अपन देखें तो चौपन प्रतिशत ऊर्जा कोयले से, बत्तीस प्रतिशत ऑयल यानी तेल से, दस प्रतिशत बिजली और पच्चीस प्रतिशत जल से ऊर्जा प्राप्त होती है। अर्थात हम जो पूरी ऊर्जा यूज़ करते हैं देश के अंदर, उसका चौहत्तर प्रतिशत भाग किसके लिए यूज़ होता है? व्यावसायिक यानी उद्योगों के लिए। उस चौहत्तर के अंदर भी चौपन प्रतिशत हमको कोयले से मिलती है, बत्तीस प्रतिशत तेल से, दस प्रतिशत बिजली से और पच्चीस प्रतिशत जल से ऊर्जा प्राप्त होती है। इसी प्रकार छब्बीस प्रतिशत ऊर्जा कहाँ पर यूज होती है? गैर व्यावसायिक। गैर व्यावसायिक मतलब डोमेस्टिक या घरेलू कार्यों के अंदर। अब यदि अपन आगे बात करते हैं कि भारत में ऊर्जा उत्पादन के स्रोत क्या हैं, तो 2016 के अनुसार लगभग 67 percent energy thermal power plant से प्रोड्यूस हो रही है, मतलब उत्पन्न हो रही है। जो हमारा तापीय संयंत्र है वहाँ से हमारी जो कुल ऊर्जा का उत्पादन हो रहा है। अभी अपन यहाँ बात कर रही थी टोटल एनर्जी कंजप्शन, यूज़ की बात कर रही थी, और अब अपन बात कर रहे हैं ऊर्जा के उपयोग की, तो ऊर्जा के स्रोत की। मैं एक लाइन गलत बोल गई, यहाँ पर ऊर्जा के यूज़ की बात हुई थी, खपत की, और यहाँ पर अपन बात करेंगे ऊर्जा के स्रोत की। तो हमारी कुल ऊर्जा का लगभग सड़सठ प्रतिशत जो ऊर्जा है वो थर्मल पावर प्लांट से प्रोड्यूस हो रही है। इसके अलावा जो बिजली उत्पन्न होती है वो होती है जल, हवा व परमाणु। आपको आ रही बात समझ में? जल से ऊर्जा, हवा यानी वायु से ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा और न्यूक्लियर पावर, परमाणु ऊर्जा, है ना। उसमें न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन दोनों आते हैं नाभिकीय संलयन अभिक्रिया से। तो ये तो हो गया कि सड़सठ प्रतिशत ऊर्जा तो थर्मल पावर प्लांट से उत्पन्न हो रही है, बाकी जो बिजली का उत्पादन जल से जो यानी पानी से जो बिजली बन रही है वो तेरह पॉइंट सात प्रतिशत, हवा से जो बिजली बन रही है वो सत्रह पॉइंट तीन प्रतिशत और परमाणु से जो ऊर्जा मिल रही है वो है दो पॉइंट दस प्रतिशत। तो इस प्रकार अपन ने देखा कि हमारे ऊर्जा का उपयोग कितना कितना परसेंट किस किस क्षेत्र में हो रहा है, और साथ में देखा कि हमारे ऊर्जा का उत्पादन किस किस जगह से कितना कितना हो रहा है। अर्थात हमने ऊर्जा के यूज़ को भी देख लिया, कंजप्शन को भी देख लिया और प्रोडक्शन को भी देख लिया। अब जो हमारी जो सरकार है वो क्या कर रही है कि जल और वायु ऊर्जा को बहुत अधिक प्रोत्साहन दे रही है। क्यों? क्योंकि जल से जब ऊर्जा बनती है या वायु से जब ऊर्जा बनती है तो उसके उस ऊर्जा का उपयोग करने से, उस ईंधन का यूज़ करने से पोल्यूशन कम होता है, प्रदूषण कम होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की उत्पत्ति नहीं होती है। इसलिए हमारी सरकार ये प्रयास कर रही है कि अधिक से अधिक हम जल से ऊर्जा प्राप्त करें और वायु से ऊर्जा प्राप्त करें। इसके साथ साथ परमाणु ऊर्जा को भी प्रोत्साहन दिया जा रहा है, क्योंकि परमाणु ऊर्जा से जब परमाणु से जब अपन बिजली उत्पन्न करते हैं तो वहाँ पर भी प्रदूषण की संभावना न के बराबर होती है। तो बच्चों ये तो अपन ने देखा ऊर्जा के स्रोत, उसके बाद अपन ने देखा कि ऊर्जा का उपयोग और फिर ऊर्जा के स्रोत के बारे में, और उसके बाद अपन ने देख लिया जल और वायु से ऊर्जा। अब आपकी बुक में एक टॉपिक दे रखा है कि ऊर्जा संकट को कम करने के लिए हमारी सरकार क्या प्रयास कर रही है। तो ऊर्जा के संकट को कम करने के लिए सरकार ने तीन महत्वपूर्ण प्रयास किए, जिसमें पहला है गैर परंपरागत स्रोत को बढ़ावा, विद्युत क्षेत्र में प्राइवेटाइजेशन और बिजली चोरी रोकने के लिए कठोर नियम। पहली बात करेंगे गैर परंपरागत परंपरागत स्रोत को बढ़ावा। जैसे अपन स्टार्टिंग में ही पढ़ा था, ऊर्जा के दो स्रोत है, परंपरागत और गैर परंपरागत। परंपरागत की बात करते हैं तो वे स्रोत जो सदियों से चला आ रहे हैं, जो पुरानी टेक्नोलॉजी पर आधारित है, जैसे पेट्रोल, डीजल, कोल, तो ये क्या है, ये समाप्त तो होने वाले हैं।
अनवीकरणीय स्रोत है। तो हमारी सरकार चाहती है कि हम अनवीकरण की जगह हम नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत के ऊपर डिपेंड रहें, ताकि देश को अधिक समय तक अधिक ऊर्जा मिल सके। इसलिए जल ऊर्जा, सौर ऊर्जा, वायु ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, उसके ऊपर सरकार अपना ध्यान केंद्रित कर रही है। विद्युत क्षेत्र में प्राइवेटाइजेशन, ये बात अपन पहले भी पढ़ चुके हैं, पहले चैप्टरों के अंदर भी, कि सरकार ने निजीकरण को बढ़ावा दिया है। एलपीजी जब अपन ने पढ़ लिया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, उसमें अपन ने पढ़ा था कि सरकार ने बड़े-बड़े उद्योग धंधे निजी हाथों में दे दिए, जिससे निजी क्षेत्र का इन्वेस्टमेंट बढ़ा है। और जब विद्युत क्षेत्र को निजी क्षेत्र में दे देने से हमारी काफ़ी बिजली जो चोरी हो रही थी उसकी बचत हो गई और उसके अंदर एक सिस्टमेटिक कार्य हो रहा है जिससे हमारी क्वालिटी और क्वांटिटी बढ़ रही है। तो विद्युत क्षेत्र के अंदर निजीकरण या निजी हस्तक्षेप की वजह से भी हम अधिक कार्यक्षमता से हमारे जो प्लांट है वो कार्य कर रहे हैं। और जो गाँवों के अंदर जो बिजली चोरी तो वैसे शहरों में भी होती है और गाँवों में भी, लेकिन गाँवों के अंदर ऐसा माना जाता है और हमारे आंकड़े बताते हैं कि गाँवों में बिजली चोरी बहुत अधिक होती है। तो गाँवों में बिजली चोरी रोकने के लिए कठोर नियम और कानून बनाए गए ताकि बिजली की कम से कम चोरी होए और हमारी बिजली की बचत होए। तो इस प्रकार बच्चों आज के अपने वीडियो के अंदर अपने देख लिया ऊर्जा क्या है, ऊर्जा सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है, उसी से हमारे सारे उद्योग धंधे चल रहे हैं। ऊर्जा के परंपरागत स्रोत, गैर परंपरागत स्रोत देखे, परंपरागत में व्यावसायिक और गैर व्यावसायिक देखा। उसके बाद अपन ने देखा भारत में व्यावसायिक ऊर्जा की ऊर्जा की उपयोग पद्धति, जिसमें अपन ने देखा कि कितना तो व्यावसायिक ऊर्जा, व्यावसायिक क्षेत्र में कितनी ऊर्जा खपत हो रही है, गैर व्यावसायिक क्षेत्र में कितनी ऊर्जा खपत हो रही है। फिर अपन ने देखा कि जल, पवन और परमाणु से कितना परसेंट बिजली का प्रोडक्शन हो रहा है। फिर अपन ने देखा कि ऊर्जा संकट को कम करने के लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है। तो बच्चों आज की वीडियो में बस इतनी ही बात। अगली वीडियो के अंदर अपन फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए thank you.